Hello friends, welcome to the success Kendra. दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग बिहार पुलिस फायरमैन में 2021 में जो 2380 पोस्ट पर वैकेंसी आई हुई है उसके लिए सामान्य विज्ञान का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे। फ्रेंड्स ये सारे प्रश्न जो है प्रीवियस ईयर में सीएसबीसी के द्वारा जितने भी एग्जाम कंडक्ट कराए गए हैं उनमें पूछा जा चुका है, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके लिए, वीडियो को पूरा देखिएगा। और फ्रेंड्स आपका एग्जाम जो है 6 जून 2021 को लिया जाएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी कोई बिहार पुलिस फायरमैन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स आज का सेशन का पहला क्वेश्चन है और आप लोग कोशिश कीजिएगा पाँच से सात सेकंड के अंदर आंसर देने का, उसके बाद जो भी करेक्ट आंसर होगा पूरी डिटेल में मैं आपको बता दूंगा। पहला क्वेश्चन है कि कोशिका सिद्धांत यानी कि सेल थ्योरी का प्रतिपादन किसने किया था? तो देखिए फ्रेंड्स सेल थ्योरी का प्रतिपादन जो है एमजे स्लाइडन और थियोडोर स्वान ने मिलकर के प्रस्तुत किया था। तो right answer option number D हो जाएगा, बी और सी दोनों करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोशिका की खोज पूछा जाता है तो ध्यान रखिएगा रॉबर्ट हुक ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और फ्रेंड्स जैसे कि मैंने अभी बताया कि सारे प्रश्न जो है प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, वीडियो को पूरा देखिएगा, इसमें करीब करीब हम लोग साठ प्लस प्रश्नों को कवर करने वाले हैं। देखिए दूसरा क्वेश्चन है कि निकट दृष्टि दोष, इसको अंग्रेजी में मायोपिया कहा जाता है। आपको मायोपिया भी ध्यान रखना होगा क्योंकि कभी-कभी क्या होता है सीधे मायोपिया ही पूछ लिया जाता है, निकट दृष्टि दोष न दे करके ऐसे मायोपिया लिख दिया जाता है अंग्रेजी में, ठीक है। तो मायोपिया भी आप ध्यान रखिएगा। तो मायोपिया में क्या होता है, लेंस की गोलाई बढ़ जाती है, लेंस की फोकस दूरी घट जाती है और लेंस की क्षमता जो है बढ़ जाती है। इसके कारण वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर न बन करके रेटिना के आगे बनता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो right answer option number D हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। और इसका निवारण जो है उपयुक्त फोकस दूरी के अवतल लेंस का इस्तेमाल करके किया जाता है, तो ध्यान रखिएगा। और दूर दृष्टि दोष होता है यानी कि उसको कहा जाता है हाइपरमेट्रोपिया, यहाँ मैं लिख देता हूँ हाइपरमेट्रोपिया, ठीक है फ्रेंड्स, हाइपरमेट्रोपिया कहा जाता है उसको। और उसमें क्या होता है, इसका अपोजिट हो जाता है, लेंस की जो है गोलाई घट जाती है, लेंस की इसमें दूरी बढ़ जाती है, लेंस की क्षमता घट जाती है, जिसके कारण से क्या होता है उसमें कि वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना पर न बन करके रेटिना के पीछे बनता है। और उसमें जो है किस लेंस का उपयोग किया जाता है, उत्तल लेंस का उपयोग जो है कर करके उस रोग का निवारण किया जाता है। तो सभी पॉइंट्स आपको ध्यान रखना होगा। चलिए तीसरा क्वेश्चन देखिएगा। और फ्रेंड्स इससे पहले हम लोगों ने सेट नंबर वन और टू को कवर किया हुआ है, दोनों सेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपने अब तक नहीं देखा है तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर देख लेंगे। निम्न में से किसको भविष्य का ईंधन कहा जाता है? तो देखिए फ्रेंड्स भविष्य का ईंधन जो है ये हाइड्रोजन का कहा जाता है। हाइड्रोजन का जो उष्मीय मान है, कैलोरीफिक वैल्यू है, सभी ईंधनों में सबसे अधिक होता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? ध्यान दीजिएगा ग्रंथि पूछा जा रहा है, तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि जो है यह लीवर है, यकृत है। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग अगर पूछा जाता तो वो चमड़ा होता है, चर्म होता है। तो इस तरह से ध्यान रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और यकृत से ही जो है पित्त स्रावित होता है। पूछा जाता है कि पित्त कहाँ से स्रावित होता है, तो लीवर से स्रावित होता है। लीवर का वजन कितना होता है, तो वजन जो है होता है इसका लगभग एक दशमलव पाँच यानी कि डेढ़ किलो से लेकर के दो किलो के बीच में इसका वजन होता है। उसके बाद देखिए निम्न में से किसे कोशिका की प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है, तो कोशिका की प्रोटीन की फैक्ट्री जो है यह राइबोसोम को कहा जाता है। कोशिका की आत्महत्या की थैली लाइसोसोम को कहा जाता है। कोशिका का पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा। ठीक है, जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, कोशिका भित्ति पादप कोशिका में पाई जाती है। पादप कोशिका की कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है। पूछा जाता है कि जंतु कोशिका और पादप कोशिका में क्या अंतर है, तो जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है और पादप कोशिका में कोशिका भित्ति पाई जाती है, जो कि सेलुलोज की बनी होती है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि परावैगनिक किरणें की खोज किसने की थी, तो देखिए परावैगनिक किरणें की खोज जो है ये किसने किया था, तो रिटर ने किया था। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और ध्यान रखेंगे आप, देखिए ये जो परावैगनिक किरण है यह किस प्रकार की किरण है, तो विद्युत चुंबकीय तरंग है। ठीक है, गामा किरण की खोज हेनरी बेकुरल ने किया था, एक्सरे की खोज रॉन्टजन ने किया था और न्यूटन ने जो है दृश्य विकिरण की खोज किया था। तो सभी पॉइंट्स आप ध्यान रखेंगे। मैं अपने तरफ से प्रयास करूंगा जितना हो सके एक्स्ट्रा फैक्ट्स आपको बताते चलो। कांसा जो है किसका मिश्र धातु है, तो फ्रेंड्स ध्यान देंगे, कांसा जो है यह कॉपर और किसका मिश्र धातु है, टीन का मिश्र धातु है। तो कॉपर और टीन यानी कि C U plus S N, इसमें कॉपर कितना होता है, तो कॉपर अट्ठासी परसेंट होता है और टीन जो है बारह प्रतिशत होता है, तो ध्यान रखेंगे। उसके बाद अगर हम बात करें तो कॉपर और जिंक जो होता है यह किसका मिश्र धातु है, तो पीतल का मिश्र धातु है। ठीक है, पीतल जो है किसका मिश्र धातु है, तो कॉपर और जिंक का मिश्र धातु है। उसके बाद अगर बात करें हम जर्मन सिल्वर, तो जर्मन सिल्वर जो है कॉपर, जिंक और निकल का मिश्र धातु है, जर्मन सिल्वर। ठीक है फ्रेंड्स, गन मेटल जो है यह कॉपर, जिंक और टीन का मिश्र धातु है। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि फॉर्मिक एसिड इनमें से किसमें बहुत ज़्यादा पाया जाता है, तो फॉर्मिक एसिड जो है यह चींटियों के विष में पाया जाता है। Option number B correct answer हो जाएगा। नींबू जाति के जो फल है यानी कि खट्टे फल जो है उनमें क्या पाया जाता है, उनमें पाया जाता है कौन सा, बताइए कमेंट करके आप बताएंगे। सिरका में एसेटिक अम्ल पाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, और सेव में मैलिक एसिड पाया जाता है, तो ध्यान रखेंगे, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर में निम्नलिखित हार्मोनों में से कौन सा रक्त कैल्शियम और फॉस्फेट का विनियमित करता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स इसका नाम है पैराथायराइड, अंग्रेजी में कहेंगे और हिंदी में इसको पैरा अब्टू हार्मोन कहेंगे। ठीक है, देखिए यह जो ग्रंथि है यहाँ से क्या होता है, पैराअब्टू ग्रंथि दो हार्मोन स्रावित होता है, एक होता है पैराथायराइड हार्मोन यानी कि पैराअब्टू हार्मोन और दूसरा है कैल्सिटोनिन। यहाँ मैं लिख देता हूँ कैल्सिटोनिन। इस यह जो दो हार्मोन स्रावित होता है इसमें क्या होता है कि पैराअब्टू हार्मोन जब स्रावित होता है कब, तो ध्यान रखेंगे जब कैल्शियम की कमी होती है, और कैल्सिटोनिन जब स्रावित होता है जब कैल्शियम की अधिकता होती है शरीर में। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सी धातु इटाई इटाई रोग पैदा करती है? तो इटाई इटाई कैडमियम के कारण होता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है, ठीक है। और मानव शरीर में जब कॉपर की मात्रा बढ़ जाती है तो कौन सा रोग होता है? विल्सन रोग होता है, ये भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि एक समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या क्या है? तो एक समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या जो है यह अनंत होती है। Option number B right answer हो जाएगा। फ्रेंड्स अगर मेरे पढ़ाने का तरीका आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? तो सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाला जो उपकरण है उसको एक्टिनोमीटर कहा जाता है। अल्टीमीटर वायुयान की ऊंचाई मापा जाता है, बैरोमीटर से क्या मापा जाता है? प्रेशर मापा जाता है, वायुदाब मापा जाता है, ठीक है। आप दाब भी कह सकते हैं सीधे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कितना तापमान होने पर पाठ्यांक जो है सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमान पर एक ही होंगे? तो आप सभी को पता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, माइनस चालीस डिग्री होता है। Option number A right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए पीयूष ग्रंथि शरीर में किस स्थान पर स्थित होती है? तो पीयूष ग्रंथि को ध्यान रखिएगा मास्टर ग्रंथि के नाम से जाना जाता है, मास्टर ग्रंथि भी इसको कहा जाता है और इसी से वृद्धि हार्मोन स्रावित होता है, ठीक है। और यह जो है मस्तिष्क के आधार में स्थित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि मनुष्य में अल्फा टॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो आसान क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें जो है लीवर, यकृत जो है प्रभावित, प्रभावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु, देखिए सबसे भारी धातु जो है यह कौन सी है? तो सबसे भारी धातु जो है ऑस्मियम है। सबसे हल्की धातु पूछा जाए तो लिथियम हो जाएगा। Right answer option number B हो जाएगा। सबसे जो है क्रियाशील धातु सीजियम है, ये भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक विद्युत हीटर 220 वोल्ट पर 5 एम्पियर धारा लेता है तो उसे 5 घंटे तक चालू रखने पर कितनी विद्युत ऊर्जा खर्च होगी? तो फ्रेंड्स मैंने अब तरीका आपको बताया था कि कुछ भी नहीं करना, जितना कुछ दिया हो ऊपर आप उसको मल्टीप्लाई करते जाइए और नीचे 1000 से डिवाइड कर दीजिएगा। तो करके देख लीजिए, ये पचा पच्चीस हो जाएगा और पच्चीस चौका सौ हो जाएगा, तो बाईस बटा चार हो जाएगा। बाईस बटा चार को सॉल्व कीजिए तो 5.5 यूनिट आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध कितना होता है? तो एक आदर्श वोल्ट मीटर का जो प्रतिरोध होता है वो अनंत होता है। Right answer option number C हो जाएगा। एक आदर्श आम मीटर पूछा जाता है तो एक आदर्श आम मीटर का प्रतिरोध जो होता है वो कितना होता है? तो वो होता है शून्य, ठीक है, वो होता है शून्य। और ध्यान रखेंगे परिपथ में जो है वोल्ट मीटर को समानांतर क्रम में जोड़ा जाता है और परिपथ में आम मीटर को जो है श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि किसी वस्तु का संवेग दुगुना करने पर गतिज ऊर्जा कितनी हो जाएगी? तो काइनेटिक एनर्जी और संवेग का जो रिलेशन है आपको याद होगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए इसमें कहा जा रहा है कि ये है हमारा संवेग, ये दुगुना हो जा रहा है।
तो यानी कि इसका दोगुना हो जाएगा टू पी होल स्क्वायर दोगुना हो गया और नीचे टू एम हो गया, और इधर काइनेटिक एनर्जी तो है ही पहले से। अब ये कितना हो जाएगा, स्क्वायर कीजिए तो चार पी स्क्वायर बटा टू एम हो जाएगा। अब हमको क्या करना होता है, जब भी इस तरह का प्रश्न आएगा हम फार्मूला में कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे। हमारा फार्मूला क्या है, पी स्क्वायर बटा टू एम, यहाँ से हम पी स्क्वायर बटा टू एम निकाल लेंगे, यही काइनेटिक एनर्जी है। और अब ये कितना गुना हो गया, तो देखिए चार गुना हो गया, तो right answer option number C इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए ओरल पोलियो वैक्सीन, यहाँ अंग्रेजी में भी लिखा हुआ ओ पी वी, ठीक है, जो पोलियो वैक्सीन ओरल मुंह में दिया जाता है, किस वैज्ञानिक ने खोज की थी? तो देखिए ओरल पोलियो वैक्सीन की खोज किया था अल्बर्ट सैबिन ने। पोलियो ड्रॉप की खोज किसने किया था? अल्बर्ट सैबिन ने। पोलियो टीका का खोज जो कि इंजेक्शन के द्वारा दिया जाता था उसकी खोज किया था किसने? जोनस साल्क ने। तो दोनों ध्यान रखेंगे। एडवर्ड जेनर ने किसकी खोज किया था? तो टीकाकरण का खोज किसने किया था? एडवर्ड जेनर ने किया था। लुई पास्चर ने रेबीज के टीके की खोज की थी, ठीक है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट जंतुओं में ऊर्जा का भंडार माना जाता है? तो ये कौन सा कार्बोहाइड्रेट है? ग्लाइकोजन है। ग्लाइकोजन जो है हमारे शरीर में जितने भी जो स्टार्च हैं ये सारे जो है ग्लाइकोजन के रूप में यकृत में जमा होते हैं, लीवर में, और ज़रूरत पड़ने में फिर ये स्टार्च में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है, वसा में कन्वर्ट हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए कि खुली श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होता है क्या कहलाते हैं? तो जिसमें सिंगल बॉन्ड होता है वो क्या कहलाते हैं? वो एल्केन कहलाते हैं, और इनको संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहा जाता है, सिंगल बॉन्ड। डबल बॉन्ड वालों को असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहा जाता है, ठीक है। तो डबल बॉन्ड किसमें होता है? डबल बॉन्ड होता है, सिंगल हो गया एल्केन, डबल बॉन्ड एल्कीन, और ट्रिपल बॉन्ड जिसमें हो उसको एल्काइन कहा जाता है, ठीक है। ये यहाँ एल्काइन यहाँ पर लिखा हुआ है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि ग्रेगर जॉन मेंडल ने किस पर कार्य कर अनुवांशिकी का नियम प्रतिस्थापित किए थे? तो इन्होंने मटर के पौधे पर किया था, और ग्रेगर जॉन मेंडल को क्या माना जाता है? तो अनुवांशिकता का जनक कहा जाता है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा है कि किसी मनुष्य का भार पृथ्वी पर 600 न्यूटन है तो चंद्रमा पर उसका भार कितना हो जाएगा? तो 600 गुना एक बटा छः, आप सभी को पता है चंद्रमा पर जी का मान एक पृथ्वी का एक बटा छः होता है, तो आप इसको काट दीजिए, कितना बच जाएगा? 100 न्यूटन, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग किए जाने वाली जो तार है किस पदार्थ की बनी होती है? तो फ्यूज के बारे में जानिए। देखिए फ्यूज क्या होता है, फ्यूज का अगर हम बात करें तो गलनांक की बात करें तो फ्यूज़ का गलनांक क्या होता है फ्रेंड्स, बहुत ही कम होता है। और फ्यूज़ तार को सदैव जो है लाइव तार में, जिसमें विद्युत प्रवाहित होती है, लाइव तार में ही इसको जोड़ा जाता है, और यह जो होता है टीन और शीशे का मिश्र धातु होता है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि विद्युत हीटर का एलिमेंट किस धातु का बना होता है? बल्ब का फिलामेंट टंगस्टन का बना होता है। विद्युत हीटर का एलिमेंट जो है यह नाइक्रोम का बना होता है।
ध्यान रखिएगा, प्रश्न बार बार पूछा जाता है। टमाटर का रंग लाल जो है किस वर्णक की उपस्थिति के कारण होता है? तो आप सभी को पता है लाइकोपिन के कारण होता है। मेलानिन के कारण मानव त्वचा का जो है रंग बनता है, ठीक है। उसके बाद कैरोटीन के कारण गाजर का रंग होता है, विटामिन के कारण जो है चुकंदर का रंग होता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा है कि किस अक्रिय गैस का उपयोग कैंसर के इलाज के लिए किया जाता है? तो ये अक्रिय गैस जो है ये कौन सी गैस है? रेडॉन है। रेडॉन जो है एक प्रकार का रेडियो सक्रिय तत्व है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा है कि हैबर प्रक्रम किसके औद्योगिक उत्पादन हेतु प्रयुक्त होता है? तो यह अमोनिया के, option number A right answer इसका हो जाएगा। एक ओम बराबर एक वोल्ट बटा क्या होगा? तो आप सभी को पता है V equal to क्या होता है, आई अपॉन are होता है। तो क्या हो जाएगा, आर इक्वल टू कितना हो जाएगा, V upon आई हो जाएगा। तो यहाँ एक वोल्ट बटा एक एम्पियर हो जाएगा, एक एम्पियर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया ठोस को सीधे वाष्प में परिवर्तित करती है? तो ठोस को बिना द्रव्य में परिणित करते किए हुए सीधे वाष्प में जो परिवर्तित करती है वो ऊर्ध्वपातन कहलाता है, सब्लिमेशन कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। तो देखिए एक तरफ जो है क्या दिया हुआ है, एक तरफ ग्रंथि दी हुई है और दूसरी तरफ उनसे स्रावित होने वाले हार्मोन दिए गए हैं। लैंगरहैंस की दीपिका से क्या इंसुलिन स्रावित होता है, पिट्यूटरी ग्रंथि अभी मैंने बताया था पीयूष ग्रंथि, इससे वृद्धि हार्मोन स्रावित होता है, पैराथायराइड ग्रंथि से कैल्सिटोनिन, कैल्सिटोनिन मैंने बताया था ना, पैराप्टू ग्रंथि से कैल्सिटोनिन और पैराथायराइड दो हार्मोन स्रावित होते हैं, और एड्रेनल से एपिनेफ्रिन। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि यदि किसी वस्तु का वेग तीन गुना कर दिया जाए यानी बढ़ा दिया जाए तो इसकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी? तो गतिज ऊर्जा हाफ एम we square हुआ, और मैंने बताया था कि फॉर्मूला में कुछ भी हम छेड़छाड़ नहीं करेंगे जब इस तरह के प्रश्न को हम लोग सॉल्व करेंगे। हाफ मास में कोई चेंजिंग नहीं हो रहा है तो एम रहने दीजिए, तीन गुना गतिज ऊर्जा को बढ़ा दिया जा रहा है यानी कि तीन we square हो जाएगा तो नौ we square हो जाएगा। हमको फार्मूला निकाल देना है बाहर, हाफ एम we square हमने इसमें से निकाल दिया, बचा कितना, नौ बचा, तो नौ को बाहर कर दीजिए यानी कि नौ गुना बढ़ गया, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि फलों के रस के परिरक्षण के लिए किस रसायन का उपयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है बेंजोइक अम्ल का, option number B right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है? तो गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत होता है सूर्य, वायु, पवन, सूर्य, वायु, जल, ये सारे जो है गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत होते हैं। तो right answer option number D हो जाएगा। कोयला, पेट्रोल, डीजल, ये सारे परंपरागत ऊर्जा के स्रोत हैं। उसके बाद देखिए शरीर में ध्वनि यंत्र को और क्या कहा जाता है? तो इसको लैरिंग्स कहा जाता है। लैरिंग्स पूछा गया प्रश्न है, जरूर ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए किस प्रकार की कोशिका विभाजन में गुणसूत्रों के जोड़े बनते हैं? तो गुणसूत्र के जोड़े बनते हैं अर्धसूत्री विभाजन में यानी कि मियोसिस में। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर इसका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हाँ अगला क्वेश्चन हमारा है कि किस लेंस की क्षमता मान लीजिए कि पाँच डायरोप्टर है, तो देखिए सबसे पहले यहाँ अगर प्लस दिया गया है डायोप्टर जो है पावर जो है प्लस में रहे तो समझ जाइए कि वह लेंस किस प्रकार का है, उत्तल लेंस है। अगर माइनस रहे तो प्लस उत्तल लेंस का, माइनस जो रहे वो अवतल लेंस है। इतना तो आपको समझ रखना होगा, ठीक है। उसके बाद ध्यान रखेंगे अभी पावर इक्वल टू क्या होता है, लेंस का जो क्षमता होता है एक बटा एफ होता है। तो पावर आपको कितना दिया हुआ है, जीरो पॉइंट फाइव डायोप्टर दिया हुआ है। उसके बाद वन बाई एफ, यहाँ से आप एफ निकालेंगे तो एफ कितना निकल के आ जाएगा, एफ दो मीटर निकल के आ जाएगा। फोकस दूरी हमेशा मीटर में रहेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। तो यहाँ से निकाल के देखिए एफ इक्वल टू कितना हो जाएगा, ये जीरो अपॉन यहाँ आ जाएगा one upon zero point five आ जाएगा, ऊपर चला जाएगा दस हो जाएगा, पाँच दुना दस, दो मीटर आ गया। यानी कि प्लस जब साइन लगा हुआ है तो एक तो उत्तल लेंस है और इसकी फोकस दूरी दो मीटर है, तो right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि एल्काइन का सामान्य सूत्र क्या है, एल्केन, एल्कीन और एल्काइन। एल्काइन का क्या होता है, C N H two N minus two, option number इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि इनमें से कौन सी एल्युमिनियम की मिश्र धातु है। तो देखिए फ्रेंड्स एल्युमिनियम की मिश्र धातु इसमें से जो है मैग्नेनियम है, option number D right answer हो जाएगा। जर्मन सिल्वर मैंने बताया था कि जर्मन सिल्वर कॉपर, जिंक और निकेल का मिश्र धातु है। देखिए इसमें एल्युमिनियम नहीं है। पीतल में कॉपर और जिंक होता है, इसमें भी एल्युमिनियम नहीं है। कांसा में कॉपर और टीन होता है, इसमें भी एल्युमिनियम नहीं है। मैग्नेनियम में क्या क्या होता है, तो मैग्नेनियम में ध्यान रखेंगे इसमें मैग्नीशियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम, कॉपर और लोहा होता है, ठीक है। काफ़ी हल्का मिश्र धातु होता है ये, और इसका उपयोग हवाई जहाज और तराजू के निर्माण में किया जाता है। उसके बाद देखिए निम्न में से कौन सा अंडा देने वाला स्तनधारी है, तो अंडा देने वाले दो स्तनधारी, एक तो एक्डीना है और दूसरा है प्लेटिपस। यहाँ मैं लिख देता हूँ, ये दोनों नाम आप जरूर ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए कि एक ध्वनि, माफ कीजिएगा, एक व्यक्ति विभिन्न रंगों में अंतर नहीं कर पाता है। व्यक्ति के जो आंख है उसमें किस भाग में की समस्या है, तो आंख में जब कोई रंग में अंतर नहीं कर पाता है तो रंग के लिए उत्तरदायी जो होता है, रंग के लिए उत्तरदायी क्या होता है, कोन होता है। आंख का जो कोन है वो रंग के लिए उत्तरदायी होता है। और रॉड्स जो होता है यह किसके लिए उत्तरदायी होता है, तो प्रकाश की तीव्रता के लिए। प्रकाश के रंग के लिए कौन से उत्तरदायी होते हैं और प्रकाश की तीव्रता के लिए रॉड्स उत्तरदायी होते हैं। अगर रंग में अंतर नहीं कर पाता है तो सीधी सी बात है उसका आंख का कोण खराब है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए कि आपतन का कोण इनके बीच का कोण है। देखिए यहाँ मैं बता देता हूँ, ये समतल हो गया, यहाँ से आपतित किरण है, ये परावर्तित हो गई, ये अभिलंब हो गया, ठीक है, यानी कि इंसिडेंस रे और ये परावर्तित किरण हो गई और ये अभिलंब हो गया, ठीक है। इनके बीच ये कोण बना, इसको आई से डिनोट करते हैं और इसको आर से डिनोट करते हैं। क्लियर। देखिए अब क्या होता है कि यही तो इंसिडेंस कोण एंगल है, यानी कि आपतन कोण है। तो आपतन कोण किसके बीच का है, आपतित किरण और अभिलंब के बीच का, आपतित किरण और अभिलंब के बीच का, ध्यान रखेंगे।
तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपतित किरण और अभिलंब, आपतित किरण और अभिलंब, right answer option number C हो जाएगा। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगर कोई त्रुटि हो जाती है, बोलने में मेरे से कुछ गड़बड़ हो जाती है तो आप क्वेश्चन का नंबर कमेंट करके बताएंगे, मैं आपका डाउट क्लियर कर दूंगा। देखिए यूरेनियम का कौन सा समस्थानिक न्यूक्लियर रिएक्टर में होने वाले श्रृंखला प्रतिक्रिया को जारी रखने की क्षमता रखता है? तो देखिए यूरेनियम के तीन समस्थानिक है, एक हो गया यूरेनियम 234, यूरेनियम का एटॉमिक नंबर जो होता है 92 होता है, ध्यान रखेंगे, 235 और 238। देखिए 235 जो होता है सबसे जो है यह रेडियो सक्रिय होता है और इसी का उपयोग जो है न्यूक्लियर रिएक्टर में किया जाता है। 238 यह रेडियो सक्रियता प्रदर्शित नहीं करता है, पूछा जाए तो ध्यान रखेंगे 238 जो है यह रेडियो सक्रियता प्रदर्शित नहीं करता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि निम्न में से कौन सा हार्मोन आपातकाल हार्मोन कहलाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स यह जो है एड्रेनलिन हार्मोन है, option number B right answer answer. इसको उड़ो और लड़ो हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है। देखिए कोई वस्तु 9.8 मीटर पर सेकंड के वेग से लंबवत ऊपर फेंकी जाती है, वह कितने समय पर जमीन पर लौट आएगी? तो आपने पढ़ा होगा फॉर्मूला, आपको याद भी होगा कि ऊपर फेंके जाने के क्रम में v equal to U minus G T होता है, होता है ना। तो देखिए ऊपर फेंका जा रहा है यानी कि इसका इनिशियल वेग कितना है, इनिशियल वेग 9.8 मीटर पर सेकंड दिया हुआ है। फाइनल वेग v equal to zero हो जाएगा फाइनल वेग। उसके बाद अगर हम बात करें तो g का वैल्यू आपको पता है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। अब यहाँ आप पुट करेंगे इस वैल्यू में v equal to U minus G T, U कितना हो जाएगा 9.8, g कितना हो जाएगा 9.8 गुना t हो जाएगा ये, ठीक है। और v हमने जीरो माना था, जीरो हो ही जाएगा क्योंकि ऊपर जाएगा तो फाइनल वेग जीरो हो जाएगा। अब देखिए अब इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस को इधर भेज दीजिए तो ये प्लस नौ दशमलव आठ टी हो जाएगा और इधर नौ दशमलव आठ है तो नौ दशमलव आठ नौ दशमलव आठ कट जाएगा, टी इक्वल टू कितना आ जाएगा एक मीटर, ठीक है, एक सेकंड हो जाएगा। तो एक सेकंड तो ऊपर जाने में हुआ, फिर एक सेकंड में वो नीचे आएगा तो एक प्लस एक जोड़ दीजिए तो टोटल आंसर कितना निकल के आ जाएगा, दो सेकंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि जब कोई वस्तु प्रकाश के सभी रंगों को अवशोषण कर लेता है तो उसका रंग कैसा होता है? सीधी सी बात है, जब सारा रंग वो अवशोषित कर लेगा, जब तक कोई रंग परावर्तित होकर हमारी आंखों तक नहीं पहुंचता है, रंग हम पहचान नहीं पाएंगे, उस स्थिति में वह वस्तु काली दिखाई देगी। अगला क्वेश्चन देखिए कि तरंगे जो धातुओं में संचरित होती है वह अनुदैर्ध्य भी होती है और अनुप्रस्थ होती है, दोनों होती है, ठीक है, ए और बी दोनों होती है। अगला क्वेश्चन देखिए कि वह तरल ऑक्सीकारक तथा अवकारक दोनों की तरह कार्य करता है, वह कौन सा तरल है? हाइड्रोजन परऑक्साइड है, एच टू ओ टू। और एच टू ओ टू का उपयोग जो है पुराने जो तैल चित्र होते हैं उनको उभारने में किया जाता है, ठीक है। चलिए right answer option number D हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक चाबी भरी जो घड़ी की कमानी है उसमें किस प्रकार की ऊर्जा होती है? तो अगर बांध बनाकर पानी जमा किया जाए उसमें चाबी भरी कमानी में इन सब में स्थितिज ऊर्जा होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि प्रकाश संश्लेषण की दर अधिकतम होती है, तो ध्यान रखेंगे प्रकाश संश्लेषण की दर लाल रंग में सबसे अधिक होती है और बैंगनी रंग में सबसे कम होती है, बैंगनी रंग के प्रकाश में।
अगला क्वेश्चन हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग विटामिन कुपोषण के कारण होता है? तो देखिए स्कर्वी भी होता है विटामिन सी के कारण, बेरी बेरी विटामिन बी के कारण, रतौंधी विटामिन ए के कारण। तो सभी बीमारी विटामिन के कारण होते हैं, तो right answer option number D हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। अगला क्वेश्चन है H two S O four का एटॉमिसिटी यानी कि परमाणुकता कितना होगा? तो जब भी एटॉमिसिटी पूछे टोटल नंबर ऑफ जो एटम्स हैं उनको काउंट कर लीजिए। ऑक्सीजन चार है, सल्फर एक है, चार एक पाँच, और हाइड्रोजन कितना है, दो है, तो चार एक पाँच दो सात इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि इनमें से सही कथन चुनना है। तो देखिए द्रव्यमान क्या होता है, हमेशा स्थिर होता है, यह बदलता नहीं है, लेकिन भार बदलता है। तो द्रव्यमान हमेशा स्थिर रहता है जबकि भार बदलता है। Option number A right answer इसका हो जाएगा। भारत में प्रत्यावर्ती धारा एसी का आवृत्ति मान कितना होता है? यहाँ आवृत्ति मान बता लीजिए, तो इसका आवृत्ति मान 50 हर्ट्ज होता है। Option number A right answer हो जाएगा। भारत में घरों में बिजली की सप्लाई 220 वोल्ट की होती है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। अनुवांशिकता की सबसे छोटी इकाई, देखिए अनुवांशिकता का जनक किसको कहा जाता है? ग्रेगर जोहान मेंडल को कहा जाता है, ठीक है। रक्त समूह का जन्मदाता यानी कि रक्त समूह की खोज किसने की थी? तो कार्ल लैंडस्टीनर ने किया था, ये भी ध्यान रखेंगे। Right answer option number D gene हो जाएगा इसका। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, धातु जब अम्ल से अभिक्रिया करती है, ठीक है, मेटल जो है यह एसिड से जब अभिक्रिया करता है तो कौन सी गैस उत्पन्न होती है? तो हाइड्रोजन होती है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है कि कान में इनमें से कौन सी हड्डी नहीं पाई जाती है? तो कान में मैलियस, इनकस और स्टेपस। स्टेपस आपको पता होगा मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है, सबसे बड़ी हड्डी फीमर है, फीमर जांघ की हड्डी है, ये भी ध्यान रखिएगा। हैमट जो है कान की हड्डी नहीं होती है। अगला क्वेश्चन देखिए कि ग्लूकोज का सूत्र क्या होता है? आसान क्वेश्चन है, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स होता है। Option number A correct answer इसका हो जाएगा। देखिए पूछा जाता है कि ग्लूकोज में क्या क्या होता है, तो कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है और ऑक्सीजन होता है, ये तत्व आप जरूर याद रखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत धारा का मात्रक क्या है? ठीक है, विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है। विद्युत धारा की जो मापने का यंत्र है उसको एमीटर कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि मानव की पसलियां किसके साथ जुड़ी होती हैं? खाली स्थान दिया हुआ है, तो पसलियों की संख्या कितनी होती है? चौबीस होती है। ये चीज़ पहले ध्यान रखेंगे। देखिए एक साइड बारह पसली होती है और इधर भी बारह पसली होती है और बीच में एक हड्डी होती है जो कि इनको जोड़ के रखती है, इसको स्टर्नम कहा जाता है। Option number C right answer हो जाएगा स्टर्नम। 62 नंबर क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको फ्रेंड्स कमेंट करके बताना है कि रतौंधी किस विटामिन की कमी के कारण होता है। वीडियो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और यहाँ रेगुलर फायरमैन की तैयारी कराई जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। दोनों प्रैक्टिस सेट का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर देख लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.